Usha Sharma kitchen में आप सभी का स्वागत है। ये रस कुलचे बनाए हैं और ये हाथ से बनाए जाते हैं, कोई बेल करके नहीं बनाए जाते। आप देख रहे होंगे उंगलियों के निशानी है, उंगलियों के निशान इसमें छप जाते हैं, नेचुरली ही छपते हैं जिस समय हम बनाते हैं। तो देखिएगा ये कुछ लंबे वाले भी बना लेते हैं और कुछ ये बनाते हैं, और ये कुलचा अच्छा सॉफ्ट बनता है घर में। और देखिए वीडियो में बने रहिए कैसे बनाते हैं इस कुलचे को। फ्रेंड्स, कुलचे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है, ये मैदा है, ये राइस फ्लोर है, चावल का आटा। आप इसकी जगह चावल का आटा की जगह हम मैदा भी ले सकते हैं। चीनी है और ये बेकिंग पाउडर है, ये नमक है और ये दही है, और ये मेरे पास है सुहागा बोलते हैं जिसको, समुद्री झाग। इसमें से थोड़ा सा पीस लेकर के और इसको कूट करके हम इसमें डालेंगे, जिससे हमारे कुलचे बढ़िया नरम और सॉफ्ट बनते हैं। पानी होने रख दिया है मैंने। तो इसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोच चाहिए होता है कुलचे में, इसलिए हमें ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हमारे नान टाइप से वो बन जाते हैं, फिर हमारा कुलचा नहीं बनेगा। गर्म पानी हो रहा है मेरा गैस पर, और कढ़ाई को मैं यहीं ले आऊँगी और इसी में मैं ये चीनी भी डाल देती हूँ। अच्छे से मैंने इसको मिला लिया है और मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे, पतला हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन गर्म पानी में डालना पहले बहुत ज़रूरी है। आप उस पानी को ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसे बेकिंग पाउडर डाल देंगे, ये सॉल्ट डाल देंगे और ये दही डाल देंगे। इसका पाउडर बनाकर इसमें डालेंगे। सुहागा बोलते हैं इसको, समुद्री झाग भी बोलते हैं। ये मैंने कूट लिया है और इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसको, ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। मैदा को इसमें डाल देंगे, चाहे परात में डाल लीजिए, कैसे भी कर लीजिए। और हम इसमें बटर ऐड करेंगे और ये रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए बटर, और इसका रेस्ट होने के लिए रख देंगे। बहुत ज़्यादा टाइट डो नहीं करना है इसका और ना ज़्यादा इसे सॉफ्ट करना है। इसको अच्छे से मसल मसल के बाद में सेट होने के लिए रख देना है। इसी टाइम पे मसल देना है। अब इसको हम परात में ढक करके रख देंगे।
मौसम के हिसाब से रखना, ज़्यादा ठंड हो तो तीन चार घंटे लग जाते हैं। अब थोड़ा मौसम चेंज हो गया है तो ये एक घंटे में ही सेट हो जाएगा। चाहे पानी का हाथ लगाइए चाहे घी का हाथ लगाइए, ये इसी परात में सेट होने के लिए रख देंगे। बस इसको ढक करके हम रख देंगे और फिर हम मिलते हैं एक घंटे बाद, डेढ़ घंटे बाद। जब मन हो तब बनाना, एक घंटे ज़रूरी रखना है। चेक कर लेते हैं, एक घंटे से ज़्यादा हो गया और ये अच्छे से हमारी सॉफ्ट हो गई है। अब थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करके हम इसे एक बार देखिए, अच्छी, अच्छी फ्लफी हो गई है ये। तो इसका मतलब हमारा कुलचा अच्छा बनेगा, ठीक है ना। ऐसे फ्लफी होना चाहिए। कितने टाइम में होती है ये मौसम के ऊपर डिपेंड करता है। ये देखिए प्रेस हो गई ना अच्छे से। अब इसमें हम कुछ प्लेन और कुछ धनिया लगा करके हम इसमें बना लेंगे, कुछ गोल कुछ लंबे। तवा ले लिया है और इसके ऊपर हम इसको फैला लेंगे। इसको हाथ से फैला जाता है क्योंकि इसकी मैदा काफ़ी सॉफ्ट है। इसके ऊपर धनिया लगा देंगे। ये हो जाएंगे हमारे लंबे वाले। और फिर इसके इसको ले जाएंगे हम गैस की तरफ। और दूसरा हम गोल लेंगे और इसको हम हाथ से फैला देंगे। इसको हम जो साइज़ आप चाहें उस साइज़ में आप फैला सकते हैं। और उंगलियां बन जाए कोई बात नहीं, इन कुलचों में को हाथ से ही जितना हम करेंगे उतने ही नरम और मुलायम बनते हैं। चलिए अब गैस पे रखेंगे हम और लो फ्लेम पे इनको सेकना है। इसमें थोड़ा सा हम पानी के छींटे लगाएंगे और इसको ऐसे कवर कर देंगे। एक बार और पानी छिमक दिया थोड़ा सा, फिर इसको कवर कर देंगे। अब इसको हम पलट देंगे। इसको हल्का ही सेकना है, ज़्यादा नहीं सेकना है, हल्का सेकना है। फिर इस पे पानी के छिमके लगा देंगे और इसको कवर कर देंगे। इस कपड़े के ऊपर हम इसको रखते जाएंगे और ठंडा होने पर इसको लपेट के रखेंगे ताकि हमारे कुलचे सॉफ्ट बने रहें। और बहुत लो फ्लेम पर इसको सेकना है।
हल्का सेकना है और जब हम खाने के टाइम पर इसको हम बटर में सेकेंगे। इसको भी थोड़ा सा और सेकना है, बस इतना ही सेकेंगे इसे और दूसरी साइड से। और ये भी हमारा सीख चुका है। और थोड़ा सा हम दबाना चाहें तो इसको दबा करके जब बटर लगा के हम सेकेंगे तब हम अच्छे से दोबारा बटर लगा के सर्व करने के टाइम पे इसको सेका जाता है। और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको बनाना है। अब इसको हम रख देते हैं साइड में। ऐसे हम सारे कुलचे बना लेंगे। आप गोल चाहें गोल और लंबे चाहें लंबे। जैसे ही ठंडे होंगे कपड़े पर उनको हम लपेट कर रख देंगे और बाद में हम किसी भी पॉलीथीन में पैक करना है। और एक से दो दिन तक हम इसको नॉर्मल टेम्परेचर पर फ्रिज में नहीं रखना है। फैला के मैंने जो रख दिए थे सेक करके, अब हम क्या करेंगे, एक मॉइस्चर वाला कपड़ा लेंगे, अच्छा मोटा मोटा कपड़ा लेना है और उसमें हम इन सबको सेट करके रख देंगे, नहीं तो ये हमारे टाइट हो जाएंगे। ये स्टेप हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इनको कपड़े में लपेट कर ही रखना है ताकि इनका मॉइस्चर रेगुलर बना रहे। इनको टिफ़िन में या खुला नहीं रखना, नहीं तो आपके एकदम से सूख जाएंगे। तो अभी देखिए इसमें मॉइस्चर पूरा बना हुआ है, इसके लिए ढकना बहुत ज़रूरी है। ये भी देखिए फोल्ड करके मैं आपको दिखा रही हूँ और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आया है। ऐसे बहुत अच्छा टेक्सचर आया है। मोटे पतले अपने हिसाब से बनाइएगा। हम मैं इतने ही पतले बनाती हूँ, ज़्यादा मोटे अच्छे नहीं लगते मुझे। आप बताइएगा मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, जाते जाते अपनी फैमिली मेम्बर्स में कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करते जाइएगा।